हेलो फ्रेंड्स, आज हम बनाएंगे यूपी बिहार का फेमस भरवा सत्तू पराठा। तो चलिए फिर इसकी रेसिपी हम शुरू करते हैं। सबसे पहले हम सत्तू लेंगे। सत्तू हम रेडीमेड मार्केट से भी ले सकते हैं और घर में भी बना सकते हैं। भुने हुए चने का ऊपर का छिलके को निकाल कर इसे मिक्सर में पीस लें। हमने एक कटोरी भुने हुए चने को जार में डालकर इसे पीस लिए हैं और हमारा सत्तू बनकर रेडी है। अब हम सत्तू मसाला बनाएंगे। हम इसमें बारीक कटा हुआ प्याज डाल देंगे और फिर हम क्रश किया हुआ इसमें लहसुन डाल देंगे और हम दो कटी हुई बारीक मिर्ची डाल देंगे और हम बारीक कटा हुआ इसमें धनिया की पत्ती डाल देंगे। फिर हम इसमें एक चम्मच नमक डाल देंगे, एक चम्मच हम गरम मसाला पाउडर डाल देंगे और एक चम्मच हम इसमें डालेंगे अमचूर पाउडर और हम अजवाइन डाल देंगे इसमें। फिर हम डालेंगे चाट मसाला एक चम्मच और आधा चम्मच से भी कम हम इसमें डाल देंगे हींग और हम डेढ़ चम्मच डाल देंगे अचार मसाला। और फिर हम इसमें डालेंगे सरसों का तेल। हो सके तो आप अचार का तेल डालें, अगर अचार का तेल नहीं है तो सरसों का तेल आप डाल सकते हैं। और फिर हाथों से इस तरीके से आप इसे मिक्स कर लें और आप इस तरीके से बनाएं तो आपका मसाला बन जाए। इसका मतलब कि आपका मसाला बनकर रेडी है। अब हम इसे बेलकर हमने आटे का एक लोई लिए और इस तरीके से थोड़ा सा आटा लगाकर बेल लिए हैं और फिर हम इसमें सत्तू मसाला डालेंगे। हमने इसमें दो चम्मच सत्तू मसाला डाल दिए और इसे हाथों से इस तरीके से दाब कर चारों तरफ से हम फोल्ड करके एक टिकिया बना लेंगे और इसमें थोड़ा सा आटा लगाएंगे और हम इसे हल्के हाथों से बेलेंगे। रोटी की तरह राउंड शेप में हम इसे ना ज़्यादा पतला बनाएंगे ना ज़्यादा मोटा। हम इस तरीके से इसे बेल कर रेडी कर लेंगे और अब हम सेकेंगे। इसमें हमने तवा रख दिया, तवा गर्म हो गया है। हमने हल्का सा इसमें घी लगा दिए हैं और पराठे को डाल दिए। पराठे को हम पलट कर इसमें घी लगाएंगे। दोनों तरफ हम इस तरीके से घी लगाते हुए इसे सेक लेंगे और हम इसे मीडियम फ्लेम में सेकेंगे, ना ही हम लो फ्लेम में सेकेंगे ना ही हाई फ्लेम में। हाई फ्लेम से पराठे जल जाते हैं, लो फ्लेम में पराठे क्रिस्पी नहीं होते, इसलिए हम मीडियम फ्लेम में इस तरीके से सेक लेंगे। अब हम दूसरा पराठा भी इसी तरह सेक लेंगे। सबसे पहले हमने एक लोई लिया और कटोरी के शेप में हमने इसे बना लिए हैं और इसमें हमने दो चम्मच भरवा मसाला डाल दिए और इसे चारों तरफ से फोल्ड करके हमने इसे हल्का सा आटा लगाकर इसे बेल लिए हैं हम। इसी तरीके से हमने इसे भी बेल कर रेडी कर लिए हैं। अब हम इसे सेकेंगे तवे में इसे डालकर और हम इसे पलटकर इसमें एक चम्मच घी लगा देंगे और फिर हम इसे पलटकर दोनों तरफ हम अच्छे से घी लगाकर इसे सेक लेंगे। ये देखिए, और हम इसे चारों तरफ से दाबते हुए अच्छे से सेक लेंगे। हमारा पराठा बनकर रेडी है। हमने इसे टमाटर की चटनी के साथ सर्व किए हैं। बहुत ही टेस्टी सा अच्छा सा हमारा भरवा पराठा बनकर रेडी है। इसे बनाना बहुत ही आसान इजी है, आप भी ज़रूर ट्राई करिएगा। अगर हमारी रेसिपी आपको पसंद आई हो तो लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा।